आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है cyclist is riding with a speed of 27 kilometre per hour. Cyclist जा रहा है 27 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। As he approaches a circular turn on the road, मतलब जब हम रोड पे टर्न लेते हैं ना तो वो वाला टर्न लिया है cyclist ने और उसकी रेडियस गिवन है हमें 80 metre. He applies brake and reduces speed at the constant rate. जब वो सर्कुलर टर्न ले रहा था तो उसने ब्रेक लगा लिया उसकी साइकिल के, तो इस वजह से क्या है इसकी स्पीड रिड्यूस हो गई 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, मतलब ये हमें एक्सेलरेशन गिवन है। What is the magnitude and direction of the net acceleration of the cyclist on the circular turn? हमें यहाँ पर नेट एक्सेलरेशन बताना है अब। तो जैसे मान लेते हैं ये है वो सर्कुलर टर्न और इसकी रेडियस हमें गिवन है 80 मीटर। cyclist ने क्या है इस वाली जगह से उसकी वेलोसिटी तो गिवन है हमें 27 किलोमीटर पर आवर, मान लेते हैं इस वाली जगह पर उसने ब्रेक लगाया होगा, तो यहाँ से उसकी स्पीड रिड्यूस हो गई है 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, तो मतलब ये हो गया यहाँ का टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ए टी, इसकी वैल्यू गिवन है 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब हमें यहाँ पर वेलोसिटी गिवन है, एक यहाँ पर क्या है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी होगा जो कि अंदर की साइड में लगेगा। तो यहाँ पर उसके लिए हमें सबसे पहले क्या पता होनी चाहिए वेलोसिटी, क्योंकि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है वी स्क्वायर बाय आर। तो वेलोसिटी क्या है यहाँ पर 27 किलोमीटर पर आवर, और किलोमीटर पर आवर को अगर हमें मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होता है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं फाइव अपॉन एटीन से, तो ये हो जाएगा 7.5 मीटर पर सेकंड, ये वेलोसिटी हो गई। और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा 7.5 इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय 80, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो जाएगा 0.7 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या है, ये लगता है इस वाली साइड में, यहाँ पर लगेगा ये एसी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। और हमें बताना है यहाँ पर नेट एक्सेलरेशन क्या होगा, तो मान लेते हैं नेट एक्सेलरेशन है ये, ये है नेट एक्सेलरेशन, ये हो गया ए। हमें कैलकुलेट ये करना है और इसकी डायरेक्शन क्या होगी ये बताना है, मतलब यहाँ पर ये हो गया फाइव, हमें ये फाइव भी बताना है और ए की वैल्यू भी बतानी है। तो जो नेट एक्सेलरेशन होगा वो होता है under root ए सी का स्क्वायर प्लस ए टी का स्क्वायर। ए टी तो हमें गिवन है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, उसकी वैल्यू गिवन है point five metre per second square plus होगा, ये तो है ए, ए टी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर है point seven metre per second square. तो इसका अंडर रूट जब हम लेंगे तो ये आएगा point eight six metre per second square. ये तो हो गया नेट एक्सेलरेशन। अब हमें नेक्स्ट बताना है फाई, मतलब इसकी डायरेक्शन बतानी है। तो टेन फाई क्या होगा, A C divided by A T. Tan phi is equals to होगा ए सी यानी कि centripetal acceleration divided by tangential acceleration divided by A T. और ए सी की वैल्यू तो अभी कैलकुलेट करी हमने, point seven divided by A T है पॉइंट फाइव, ये तो ये आएगा वन पॉइंट फोर और इससे फाइव की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में fifty four degree twenty eight minute. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।